आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में, चूंकि इस समय ये स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में रहा था और आज देखेंगे कि इस स्टॉक में मोर देन फाइव परसेंट के डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। इसके साथ ही यहाँ एक चीज़ आप समझ पाएंगे कि जिस प्रकार से सत्ताईस अक्टूबर को इसका प्राइस 288 का था, लेकिन डिलीवरी 44 परसेंट और यहाँ से देखेंगे उसके बाद वन नवंबर तक 46 परसेंट के प्राइस रहे, 46 परसेंट की डिलीवरी दिखी और प्राइस 286 ही है। और उसके बाद स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा कि 320 तक के लेवल्स को टच करे और यहाँ देखेंगे डिलीवरी परसेंटेज कम हुआ, इसका मतलब यहाँ लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट किया रिटेल इन्वेस्टरों को। इसके आगे मैं आपको दिखाऊं इस स्टॉक में कि आज के ट्रेडिंग सेशन में भी यहाँ ब्लॉक डील देखने को मिला, two lakh nine thousand one seventy three shares की बाइंग थ्री हंड्रेड सिक्स रुपीज पे होते हुए दिखी है। यहाँ इसके चार्ट को आप देखेंगे तो ऑलरेडी हमने रिजेक्शन यहाँ देखेंगे, लास्ट टाइम रिजेक्शन 320 के आसपास का दिखा। इसके बाद देखेंगे 200 डीएमए का यहाँ देखेंगे रिजेक्शन दिखा। अगेन इस समय हमने देखा कि 200 डीएमए प्राइस को ब्रेकआउट तो करा, लेकिन जो 325, 330 के लेवल्स हमने कहा कि मेजर रेजिस्टेंस है, इस समय फ्रेश बायर बचेंगे, जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है वो पार्शियली प्रॉफिट बुक करेंगे। उसके बाद एक ब्रेकडाउन दिखा और अगेन सपोर्ट 300 के आसपास से दिखा, और ये सपोर्ट इसीलिए दिखा कि अभी भी लोग यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, बल्क क्वांटिटी बाइंग हुई है, मेटल सेक्टर अप ट्रेंड में है, तो बिल्कुल भी चेंज करने से इस प्रकार बचेंगे। 300 के आसपास बाइंग करते हैं तो आपका स्ट्रिक्टली एसएल 292 का होना चाहिए। अगर 292 को ब्रेकडाउन करता है तो फिर आप एग्जिट लेंगे। अगर 300 के ऊपर सपोर्ट करता है तो अगेन स्टॉक 325 और फर्दर अप ट्रेंड 360 तक का दिखेगा, क्योंकि कुछ हमने जो गैप अप गैप डाउन थे वो अनफिल्ड है, तो वो फील्ड होते हुए दिख सकता है, लेकिन उसके लिए horizon more than one two three month लगने वाला है। जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है वो अगर लॉन्ग टर्म है तो पोजीशन बनाए रखें, नहीं तो पार्शियली प्रॉफिट बुक करेंगे। और शॉर्ट टर्म ट्रेडर 300 के आसपास अगेन बाइंग करेंगे, क्योंकि ये डाउन ट्रेंड तो दिखा विथ लो वॉल्यूम दिखा है, तो ट्रेंड अगेन कंटिन्यू।